नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। रुक करेंगे इस वक्त की बड़ी खबरों की ओर। शुरुआत करेंगे मणिपुर से, जहां विधानसभा चुनाव का आज पहला चरण शुरू हो चुका है। ऐसे में आज इम्फाल में पूर्व और इम्फाल पश्चिम, चुराचांदपुर, बिष्णुपुर और कांगपोकपी समेत पांच जिलों के अड़तीस निर्वाचन क्षेत्रों में वोटिंग हो रही है। गौरतलब है कि पहले चरण में पंद्रह महिलाओं समेत कुल एक सौ तिहत्तर उम्मीदवार इस चुनावी मैदान में हैं, जो कि अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। चुनाव आयोग के अनुसार इन सभी उम्मीदवारों में से करीब उनतालीस उम्मीदवारों का आपराधिक इतिहास भी है। भाजपा ने सभी अड़तीस सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे हैं, तो वहीं कांग्रेस पैंतीस सीटों पर ही चुनाव लड़ रही है। इस बार जेडीयू भी अपना दमखम दिखाने के लिए मणिपुर में मैदान में उतरी है और उसने अट्ठाईस सीटों पर अपने उम्मीदवार खड़े किए। ऐसे में हिंगांग में सीएम ने और बीजेपी उम्मीदवार एन बीरेन सिंह इम्फाल के श्रीवन हाई स्कूल में वोट डालने पहुंचे थे, जहां उन्होंने मतदान किया और वोटिंग के बाद उन्होंने कहा कि मैं उम्मीद कर रहा हूं कि मेरे निर्वाचन क्षेत्र के पिचहत्तर प्रतिशत लोग बीजेपी और मुझे वोट देंगे। बीजेपी पहले चरण में अड़तीस में से कम से कम तीस सीटों की उम्मीद कर रही है और इसी दौरान उन्होंने सभी लोगों से वोट डालने की भी अपील की। बीरेन ने कहा कि मैं अपने निर्वाचन क्षेत्र के लोगों के साथ साथ अन्य मतदाताओं से भी अनुरोध करता हूं कि वो अपना बहुमूल्य वोट जरूर दें और संविधान द्वारा दी गई लोकतांत्रिक शक्ति का जरूर उपयोग करें। और यूक्रेन पर रूस के हमले के मसले पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने सोमवार को एक सौ तिरानवे सदस्य संभाग के जो देश हैं उन्हें बैठक के लिए बैठक बुलाई है और ऐसे में विशेष आपात सत्र की ये बैठक बुलाई गई है। ऐसे में सत्र बेहद ही दुर्लभ बुलाया गया है। इसमें करीब पंद्रह सदस्य परिषद की ओर से मतदान कराया गया और ये प्रतिक्रियात्मक मतदान था जिसमें रूस अपने वोटों का प्रयोग नहीं कर सकता था। बैठक में यूक्रेन संकट पर संयुक्त राष्ट्र महासभा की आपात बैठक बुलाई जाए और या नहीं, इसको लेकर भी वोटिंग की गई। आपको बताते चलें कि एक निजी समाचार एजेंसी के द्वारा बताया गया है कि ग्यारह मतों से पारित प्रस्ताव पर भारत मतदान प्रक्रिया से बाहर रहा। भारत के अलावा इस बार भी चीन और यूएई समेत कुल तीन देशों ने मतदान से बाहर रहने का फैसला किया। बैठक में कुल ग्यारह देशों ने प्रस्ताव के पक्ष में मतदान किया, तो वहीं रूस ने इसके खिलाफ मतदान किया है। इस विशेष सत्र में पांच स्थायी सदस्यों के साथ साथ दस अस्थायी सदस्यों ने भी भाग लिया। इससे पहले यूएनएससी की बैठक हुई थी जिसमें रूस की सख्त आलोचना करने वाला प्रस्ताव लाया गया था। उस प्रस्ताव के पक्ष में ग्यारह देशों ने मतदान किया था, जबकि भारत, चीन और यूएई वोटिंग से अनुपस्थित रहे थे। रूस ने प्रस्ताव को रोकने के लिए भी वोटों का इस्तेमाल किया था।
और रूस और यूक्रेन पर हमले और बढ़ते अंतर्राष्ट्रीय तनाव का असर अब दुनिया भर के शेयर बाजारों पर नजर आ रहा है। भारतीय शेयर बाजार भी इससे अछूता नहीं है। तो वहीं सुबह की बात की जाए तो एशियाई बाजारों में गिरावट के साथ कारोबार होने के चलते हफ्ते के पहले ही कारोबारी दिन भारतीय शेयर बाजार भी भारी गिरावट के साथ खुला है। सेंसेक्स में पाँच सौ उनतीस अंकों के साथ गिरावट के साथ पचपन हजार तीन सौ उनतीस और निफ्टी में एक सौ छिहत्तर अंकों की गिरावट के साथ सोलह हजार चार सौ इक्यासी अंकों पर कारोबार की शुरुआत हुई है। लेकिन आपको बता दें कि छोटे ही देर में गिरावट बढ़ गई और सेंसेक्स में 950 अंक तो निफ्टी दो सौ पचासी अंक नीचे जा लुढ़का है। बाजार में मेटल्स सेक्टर को छोड़ दिया जाए तो सभी सेक्टर्स लाल निशान के कारोबार कर रहे हैं। और आपको बताते चलें कि बैंकिंग सेक्टर्स के शेयर भी भारी बिकवाली के साथ ट्रेड कर रहे हैं। Auto, IT, pharma, consumer durable sectors के शेयर भी लाल निशान में ट्रेड कर रहे हैं। तो इसी दौरान मिड कैप और स्मॉल कैप शेयरों में भी गिरावट देखी जा रही है। तो वहीं मुंबई के स्टॉक एक्सचेंज के सूचकांक सेंसेक्स के तीन शेयरों में 27 लाल निशान में ट्रेड कर रहे हैं। वहीं तीन शेयर केवल हरे निशान में कारोबार करते नजर आए। सबसे बड़ी गिरावट एचडीएफसी बैंक में देखी जा रही है, जो कि दो दशमलव पांच शून्य फीसदी गिरकर एक हजार चार सौ उन्नीस रुपए पर ट्रेड कर रहा है। तो वहीं चढ़ने वाले शेयरों की बात की जाए तो उसमें पावर ग्रिड शून्य दशमलव सात तीन फीसदी चढ़कर एक सौ निन्यानवे रुपए के कारोबार के करीब रहा। और वहीं अब नजर डालेंगे कोरोना के मामलों पर, तो आपको बताते चलें कि कोरोना के मामलों में तेजी के साथ कमी आने के बाद अब देश की राजधानी दिल्ली में सोमवार से कई तरह के बदलाव देखने को मिलेंगे। दिल्ली में जहां पर नाइट कर्फ्यू अब खत्म हो गया है, तो वहीं दुकानें भी पूरे समय तक खुली रह सकती हैं। इसी तरह से सोमवार से सुबह से ही दिल्ली परिवहन निगम की बसें और मेट्रो ट्रेन भी पाबंदी मुक्त होकर दौड़ रही हैं। इसी के साथ ही दिल्ली मेट्रो में लोग अब खड़े होकर यात्रा कर सकते हैं। साथ ही मास्क को लेकर हो रहे दो हजार रुपए के चालान भी सोमवार से घटकर पांच सौ रुपए हो जाएंगे। ऐसे में रेस्टोरेंट्स और बार के साथ होटल भी पूरी क्षमता के साथ खुलेंगे और यहां सभी सीटों पर ग्राहक और दर्शक बैठ सकेंगे। पूर्व में सिर्फ पचास फीसदी क्षमता के साथ ही रेस्टोरेंट्स, बार और सिनेमा हॉल को खोलने की इजाजत होगी, लेकिन सोमवार से ही शादी समारोह में भी अब मेहमानों की संख्या गिननी नहीं जाएगी। ऐसे में आपको बताते चलें कि हालांकि अगले दो महीने तक शादी समारोह जैसे शुभ कार्य नहीं होंगे, बावजूद इसके अन्य आयोजनकर्ताओं को बड़ी राहत मिली है।
और देश भर में कोरोना से संक्रमित होने वाले लोगों की संख्या अब धीरे धीरे कम हो रही है। कोरोना की तीसरी लहर अब तर एक तरह से खत्म ही हो चुकी है और आज भी कोरोना मामलों में बड़ी गिरावट देखने को मिली। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार भारत में पिछले 24 घंटे में कोरोना के 8013 नए मामले सामने आए। तो वहीं कल के मुकाबले आज 2260 कम केसेस दर्ज किए गए और अब कुल कोरोना मामले चार करोड़ उनतीस लाख चौबीस हजार एक सौ तीस पर पहुँच गए। कोरोना से ठीक होने वाले मरीजों में भी आज थोड़ी कमी देखने को मिली। 24 घंटे में सोलह हजार सात सौ पैंसठ लोग कोरोना से ठीक होकर घर लौटे, जबकि कुल रिकवरी अब चार करोड़ तेईस लाख सात हजार छह सौ छियासी पर आ गई है। जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार 24 घंटे के दौरान 119 लोगों की कोरोना से मौत दर्ज की गई। तो वहीं कल यह आंकड़ा दो था और अब देश भर में कुल मौतों का आंकड़ा करीब पांच लाख तेरह हजार आठ सौ तिरालीस पर पहुँच गया है। ऐसे में दूसरी ओर एक्टिव मामलों की अगर बात की जाए तो एक्टिव मामले अभी भी एक लाख दो हजार छह सौ एक पर आ गिरे हैं। तो वहीं रूस और यूक्रेन युद्ध के बीच कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने भारतीय छात्रों को रेस्क्यू करने की एक बार फिर से केंद्र से अपील कर दी है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने एक वीडियो भी ट्वीट किया जिसमें छात्रों के साथ हिंसा हो रही है, उन्हें पीटा जा रहा है। राहुल गांधी ने यह वीडियो पोस्ट करते हुए कैप्शन भी लिखा कि इस तरह की हिंसा झेल रहे भारतीय छात्रों और ये वीडियो देखने वाले उनके परिवार के प्रति मेरी संवेदना है। इस तरह की हिंसा झेल रहे भारतीय छात्रों के लिए और ये वीडियो देखने वाले उनके परिवार के लिए दिल से दुख हो रहा है। किसी भी अभिभावक को ऐसी स्थिति से नहीं गुजरना चाहिए। भारत सरकार को यूक्रेन में फंसे हुए लोगों को और उनके परिवारों के साथ तत्काल निकासी योजना शेयर करनी चाहिए। ऐसे में हम अपनों को नहीं छोड़ सकते। इससे पहले राहुल गांधी ने कर्नाटक के कुछ भारतीय छात्रों का एक वीडियो भी शेयर किया था जो यूक्रेन में एक बंकर में फंसे हुए थे। इस वीडियो को शेयर करते हुए ट्वीट किया गया कि बंकर में मौजूद भारतीय छात्रों का ये दृश्य परेशान करने वाला है। बहुत सारे छात्र पूर्वी यूक्रेन में फंसे हुए हैं जहाँ भीषण हमला हो रहा है। मैं उनके चिंतित परिजनों के साथ हूं और मैं एक बार फिर भारत सरकार से उन्हें तत्काल निकालने की अपील करता हूं। और वहीं उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव अब अपने अंत की ओर बढ़ रहा है। ऐसे में पाँच चरण का मतदान हो चुका है और अब केवल दो चरणों के मतदान बाकी बचे हैं। इसे देखते हुए राजनीतिक दलों ने चुनाव प्रचार में पूरी ताकत झोंक रखी है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने रविवार को आजमगढ़, लालगंज और बलिया के बैरिया में चुनाव प्रचार किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि अब उत्तर प्रदेश में डबल नहीं बल्कि ट्रिपल इंजन की सरकार चलेगी।
एक चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए राजनाथ सिंह ने कहा है कि यूपी में सरकार में नरेंद्र मोदी का विजन होगा, योगी आदित्यनाथ का मिशन होगा और जनता का पार्टिसिपेशन होगा। उन्होंने कहा कि ये आत्मनिर्भर भारत है, ये अब सिर्फ गोली नहीं बल्कि गोला बनने के कगार पर है। उन्होंने ये भी कहा कि ब्रह्मोस मिसाइल से लेकर लड़ाकू विमान तक बनाए जा रहे हैं। बीजेपी नेता और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि आने वाले दिनों में भारत दुनिया के देशों से हथियार खरीदेगा नहीं बल्कि हथियार बेचने वाले देशों में शामिल होगा। राजनाथ सिंह ने कहा है कि पहले सरकार में खनन घोटाला, एम्बुलेंस घोटाला, यमुना रिवर फ्रंट घोटाला होता था, गुंडे माफियाओं की चलती थी और अब प्रदेश में भय और भ्रष्टाचार के लिए कोई जगह नहीं है। आगे उन्होंने कहा कि माफियाओं को पता है कि अब योगी आदित्यनाथ का बुलडोजर चल जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि उत्तर प्रदेश में सरकार अपराधियों के सहयोग से नहीं, जनता के सहयोग से चलाई जाती है। कहा यह भी गया है कि जनता को भय और भूख से आजादी नहीं दिलना, दिलाने वाला समाजवादी नहीं हो सकता। उन्होंने ये भी कहा है कि सच्चा समाजवादी हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। और इसी बीच एक बड़ी खबर से आपको रूबरू करा दें, जहां आपको बता दें कि राजा भैया पर एफआईआर दर्ज की गई है। दरअसल आपको बता दें कि रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया पर यह एफआईआर दर्ज की गई है। कुंडा विधायक राजा भैया पर यह एफआईआर दर्ज हुई है। आपको बता दें हाल ही में पांचवें चरण के चुनाव यूपी में संपन्न हुए, जहां पर कुंडा में एक सपा कार्यकर्ता पर जानलेवा हमला किया गया था, गाड़ी क्षतिग्रस्त हो गई थी और यह आरोप लगाया जा रहा था कि राजा भैया के समर्थकों ने उनके साथ ये हमला किया है। और इसी बीच अब अपडेट इस मामले में आ रही है, जहां राजा भैया पर एफआईआर दर्ज की गई है। आपको बता दें जाति सूचक गाली दिए जाने को लेकर भी एफआईआर है। रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया पर यह एफआईआर दर्ज की गई है। बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता दें कुंडा से सामने आई है, जहां पर कुंडा विधायक राजा भैया पर यह एफआईआर दर्ज की गई। आपको बताते चलें कि पूरा मामला आपको बता दें कि पुलिस ने कई गंभीर धाराओं में ये केस दर्ज किया है। और इसी के साथ ही इस वक्त की सबसे बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, जहां सपा बूथ एजेंट ने कुंडा में यह एफआईआर दर्ज कराई है। जब वो बूथ का जायजा लेने निकले थे तो उन पर जानलेवा हमला हुआ था। कहा जा रहा है कि जाति सूचक गाली और जान से मारने की धमकी के आरोप में यह एफआईआर दर्ज की गई है। रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया पर यह एफआईआर का मामला सामने आया है।
तो वहीं हर तरफ भक्ति का माहौल नजर आ रहा है और बम बम के जयकारों के साथ मंजिल की ओर बढ़ रहे हैं शिव भक्त। वहीं महाशिवरात्रि के पर्व पर शिव भक्तों में खुशी का माहौल देखने को मिल रहा है और बम बम भोले की आवाज हरिद्वार से लेकर लक्सर तक गूंज रही है। शिव भक्त द्वारा हरिद्वार से गंगा जल लेकर लोग अपने अपने शहरों में पहुंच रहे हैं। तो वहीं अब मंदिरों में महाशिवरात्रि पर जल चढ़ाया जाएगा और इसी के साथ ही शिव भक्त भगवान से यही मन्नत मांग रहे हैं कि कोरोना काल में जो मुसीबतें आई उनसे निजात मिले और हमारा देश सुरक्षित रहे। लक्सर से गुजर रहे शिव भक्तों ने बताया है कि वहां हरिद्वार से वो लोग गंगा जल लेकर आ रहे हैं और अपने जिला परीक्षितगढ़ में जल अभिषेक करेंगे। उन्होंने ये भी बताया कि हमारी भगवान से बस यही मन्नत है कि हमारा देश सुरक्षित रहे और जो कोरोना काल में मुसीबतें आई हैं उनसे निजात मिल सके।
हरिद्वार जल लेने के लिए और श्रृंग ऋषि आश्रम किला परीक्षितगढ़ में है, उस पर हमारा जल चढ़ता। और ये ही मन्नत है कि कोरोना काल में जो मुसीबतें आई हैं, इनसे हमें छुटकारा।
और रूस और यूक्रेन के बीच इस वक्त भीषण युद्ध चल रहा है। रूसी सेना लगातार यूक्रेन के कई शहरों में लगातार मिसाइलों से हमले कर रही है। यूक्रेन दुनिया से मदद की गुहार लगा रहा है। लेकिन इसी बीच जापान के अरबपति हिरोशी मिकितानी ने रविवार को कहा है कि रूस का यूक्रेन पर आक्रमण लोकतंत्र के लिए चुनौती है। उन्होंने यूक्रेन सरकार को 8.7 मिलियन डॉलर यानी करीब पैंसठ करोड़ रुपए दान करने का फैसला किया है। मिकितानी ने कहा आगे कि उन्होंने 2019 में कीव का दौरा किया था और राष्ट्रपति जेलेंस्की से मुलाकात की थी। ई कॉमर्स की दिग्गज कंपनी राकुटेन के संस्थापक मिकितानी ने यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की को संबोधित कर एक पत्र में कहा कि दान यूक्रेन में हिंसा के शिकार लोगों की मदद करने के लिए मानवीय गतिविधियों के लिए किया जाएगा। मेरे विचार आपके और यूक्रेन के लोगों के साथ हैं। मेरा मानना है कि एक शांतिपूर्ण और लोकतांत्रिक यूक्रेन को अन्यायपूर्ण बल से रौंदना लोकतंत्र के लिए एक चुनौती है। जापानी अरबपति ने आगे ये भी कहा कि मुझे पूरी उम्मीद है कि रूस और यूक्रेन इस मुद्दे को शांति से सुलझा सकते हैं और यूक्रेन के लोगों को जल्द से जल्द शांति मिल सकती है। दुनिया भर के लोग और संगठन युद्ध का संकट झेल रहे हैं और युद्ध का संकट झेल रहे यूक्रेन की मदद के लिए दान भी कर रहे हैं। रूस के आक्रमण के बाद अब दुनिया भर के देशों ने उस पर वित्तीय पाबंद लगा दिए हैं। हालांकि रूस पर इसका कोई दबाव नजर नहीं आ रहा। जापानी सरकार ने भी रूस पर कई प्रतिबंधों की घोषणा की है।
और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने रविवार को समाज सुधार अभियान के दसवें चरण के तहत राजधानी पटना के बापू सभागार में आयोजित कार्यक्रम को संबोधित किया है। इस दौरान उन्होंने राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री लालू यादव और राबड़ी देवी पर इशारों ही इशारों में निशाना साध दिया। नारी सशक्तिकरण के मुद्दे पर बात करने के दौरान उन्होंने कहा कि भले ही लोगों ने अपनी पत्नी यानी कि राबड़ी देवी को मुख्यमंत्री बना दिया हो, पर महिलाओं के विकास के लिए कोई काम नहीं किया। सीएम नीतीश ने आगे कहा कि जब हमने साल 2006 में पंचायती राज व्यवस्था में महिलाओं के लिए 50 फीसदी आरक्षण की व्यवस्था की तो बहुत से लोग नाराज भी हुए, लेकिन मैंने बाद में इस व्यवस्था को नगर निकाय में भी लागू किया। तो वहीं साल 2013 में पुलिस बल में महिलाओं के लिए 35 प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था की। आज बिहार पुलिस बल में इतनी बड़ी संख्या में महिलाएँ हैं जितने बड़े बड़े राज्यों में भी नहीं है। सीएम ने आगे कहा है कि शराबबंदी के बाद घर और समाज का माहौल बदल गया है। शराब पीने के पक्षधर कुछ लोग मेरे खिलाफ बोलते रहते हैं और वो खुद को ज्यादा काबिल, पढ़ा लिखा और विद्वान समझते हैं, लेकिन ऐसे लोग काबिल नहीं हो सकते। जो शराब के पक्ष में बोलेंगे वो गलत ही होंगे। ऐसे में समाज में 10 प्रतिशत गड़बड़ करने वाले लोग होते हैं। शराबबंदी को लेकर कुछ लोग तरह तरह के सवाल भी खड़े करने लगे हैं। जहरीली शराब पीकर लोग मरते हैं। हम तो शुरू से ही कहते हैं कि शराब कितनी खराब चीज है। ऐसे में अवैध शराब के धंधेबाजों पर तेजी के साथ कार्रवाई जारी है और अब ड्रोन का भी उपयोग किया जा रहा है। शराब के धंधेबाजों पर मद्य निषेध और पुलिस विभाग की ओर से पूरी नजर रखी जा रही है। जानकारी देते हुए उन्होंने ये भी कहा कि धंधेबाज ड्रोन ऊपर से चित्र लेता रहेगा और कार्रवाई होती रहेगी। अभी 28 ड्रोन की सहायता ली जा रही है और ड्रोन हेलीकॉप्टर का भी उपयोग किया जा रहा है। दरअसल आपको बताते चलें कि ड्रोन के माध्यम से गंगा नदी के दोनों किनारों पर भी निगरानी की जा रही है और अगर कोई भी गड़बड़ी करेगा तो बचेगा नहीं। और इसी बीच आपको बताते चलें कि मणिपुर में आज पहले चरण के लिए मतदान हो रहा है और कितना वोटिंग प्रतिशत रहा वो इस वक्त हम आपको दिखाएँगे। मणिपुर में आपको बताते चलें कि लगातार वोटिंग जारी है, सीएम वोट कर चुके हैं और अब मणिपुर में 38 विधानसभा सीटों पर मतदान किया जा रहा है, जहाँ तेजी के साथ मतदान हो रहा है। पहला चरण है और मणिपुर में 9 बजे तक का वोटिंग प्रतिशत क्या कुछ रहा वो आपको बताते चलें कि इस वक्त की बड़ी खबर, मणिपुर में सुबह नौ बजे तक नौ दशमलव नौ फीसदी मतदान हो चुका है। बड़ी खबर इस वक्त के सामने आ रही है, मणिपुर में पहले चरण के लिए मतदान जारी है और सुबह नौ बजे तक नौ दशमलव नौ प्रतिशत वोटिंग की जा चुकी है। साथ ही आपको बता दें कि मणिपुर में 38 विधानसभा सीटों पर यह मतदान किया जा रहा है। साथ ही आपको बताते चलें कि मणिपुर में मणिपुर के सीएम और बीजेपी के सीएम उम्मीदवार भी वोट कर चुके हैं, मतदान कर चुके हैं और लोगों से लगातार यही अपील की जा रही है कि भारी से भारी संख्या में जाएं और मतदान जरूर करें, लोकतंत्र के इस महापर्व का हिस्सा जरूर बने। और इसी बीच अब तक के जो आंकड़े निकलकर सामने आए हैं मणिपुर से, वो आपको दिखा दें कि मणिपुर में 38 विधानसभा सीटों पर पहले चरण के मतदान हो रहे हैं और अब तक यानी सुबह 9 बजे तक की अगर बात की जाए तो मणिपुर में सुबह 9 बजे तक का वोटिंग प्रतिशत सामने आया है, जहां 9.9 प्रतिशत लोगों ने अब तक मतदान कर दिया है।